हाय एवरीवन, ये Bajaj PX97 Torque new 36 litre personal cooler है जो कि मैंने लास्ट ईयर अप्रैल में 2023 में मंगवाया था। इसके मॉडल नंबर को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है। मैंने इसको मंगवाया था, ये है Bajaj PX97 Torque new 36 litre and, लेकिन ये जो मॉडल नंबर आया वो डिफरेंट आया, उसका नाम है PMH 36 Torque। अभी मैं आपको पीछे दिखाऊंगी। जब मैंने लास्ट ईयर मंगवाया था तो मैं इसकी कूलिंग वगैरह चेक करने लग गई थी, मैंने इसका मॉडल पर ध्यान नहीं दिया था। लेकिन जब मेरे लॉन्ग वीडियो पर लोगों ने जब कमेंट करना स्टार्ट किया, एक दो लोगों ने कि मैंने मंगवाया है तो मेरा जो मॉडल है वो भी PX97 Torque new ना करके PMS 36 Torque है, तब मैंने इस साल अभी ध्यान दिया, तब मैंने अपना मॉडल नंबर चेक किया और अपना पुराना वीडियो जो मैंने बनाया था वो खोल कर देखा। उसकी अनबॉक्सिंग जब मैं कर रही थी तो उसमें PMS 36 Torque था। ओवरऑल मुझे नहीं पता, आज भी जब अमेज़ॉन पर लोग जो हैं ऑर्डर करते हैं वो सबको ही ऐसा भेजता है। दो तीन लोगों का तो मैंने सुना है, एक दो लोगों ने कमेंट किया था तो पहले मैं समझ नहीं पाई थी, लेकिन मुझे तो ये मिला एंड वो अभी भी ऐसा भेजते हैं या नहीं मुझे नहीं पता। आप ये देख सकते हो यहाँ पे, ये पास से मैं क्लोजली दिखा रही हूँ, PMH 36 Torque है। और अभी आप देखोगे जाके तो मैंने अभी भी मेरे ऑर्डर लिस्ट में PX97 Torque new 36 litre है। वो सबको ही ऐसा भेजते हैं या एक दो को ऐसा भेजते हैं वो मुझे सीरियसली नहीं पता, लेकिन मुझे कूलर अच्छा लगा, सेटिस्फाई हूँ मैं इससे। अगर लास्ट ईयर मुझे पता चलता तो मुझे नहीं लगता शायद मैं वापस करती, क्योंकि अगर मैं वापस करती तब भी शायद यही मॉडल आता। कूलर की कूलिंग वगैरह मुझे बहुत बढ़िया लगी तो मैं क्यों ही वापस करूँगी। अब आप लोग देख लेना, मॉडल नंबर को लेकर कन्फ्यूज़न तो है। इसकी Performace बहुत ज़्यादा अच्छी है। लास्ट ईयर मैंने इसको अप्रैल या मई एक डेढ़ दो महीने यूज़ कर पाई थी, फिर मैं अपने होम टाउन में आ गई थी, फ्लैट पर रखा रहा था। फिर मैंने इस साल ये गर्मियों में अप्रैल में अभी करंटली मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। तो मैं आपको बता दूं कि लास्ट ईयर मेरी सिस्टर इसको यूज़ कर रही थी पर्सनली, और वृंदावन में थे जहाँ का टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा होता है, तो बहुत इसकी तारीफ़ करती थी ये Personal Cooler है, लेकिन मैंने इससे इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था, काफ़ी अच्छी हवा देता है। अब मैं अपने होम टाउन में आ गई हूँ, तो अभी इस टाइम पर अप्रैल के महीने में 2024 में मैं और मेरी सिस्टर एक ही रूम में सोते हैं और इसको चलाकर सोते हैं, तो हम लोग के लिए काफ़ी अच्छा रहता है। सुबह होते होते तक भी बहुत ज़्यादा ठंडी लग जाती है, लेकिन आप जो है मई और जून में मैं नहीं कह सकती ये एक के लिए काम करेगा दो के लिए, क्योंकि ये Personal Cooler है। Personal Cooler के हिसाब से ही मैंने मंगवाया था कि एक जन के लिए काम आ जाएगा, लेकिन अभी अप्रैल में दो जन के लिए काम आ रहा है। मई या जून में कैसी इसकी रहती है Performace, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और अंदर वाला हमारा कमरा है, मैं अब ये नहीं कह सकती मई और जून में ये दो लोगों के लिए काम करेगा या नहीं। पर्सनली अगर आप ये यूज़ करेंगे एक जन के लिए तो ये आप बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई हो जाएंगे, कहने वाली बात नहीं है। और इसका वीडियो अगर डिटेल में देखना है कि मतलब वैसे तो यहाँ पर मैं सब कुछ बता ही दूँगी, लेकिन बहुत एक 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 छोटी छोटी चीज़ भी देखनी है, वो आप यहाँ पर इस वीडियो में देख लीजिए जो लास्ट ईयर मैंने निकाला है। मैं अभी इसको रात में ही चलाती हूँ तो इसका वाटर लेवल आप देखिए रात भर में ये इतना ख़त्म हो जाता है। ये जो थोड़ा पानी बचा हुआ है ये सुबह को बचा हुआ रह जाता है। अभी मैं डेली इसको रात में यूज़ कर रही हूँ। एंड आप ये देख सकते हो ऊपर से नीचे तक ये खाली हो जाता है। आप इसको एक रात मानकर चलिए, अगर आपको एक रात भर चलाना है तो आपको रात होने से पहले इसको भरना पड़ेगा और फिर चलाएंगे तो इतना पानी बचेगा या नहीं भी बच सकता है। मतलब ये 36 लीटर का है, एक रात चल पाता है। डेली इसको यूज़ कर रही हूँ मैं। आ, ये जो लॉक ये है, ये खोलने की मुझे कभी ज़रूरत नहीं पड़ी है, क्योंकि अगर आप इसका देखना चाहते हैं तो मैंने खोल के दिखाया है वहाँ पर जो वीडियो में बता रही हूँ। ये वाटर ड्रेनेज मुझे बहुत अच्छा लगा पानी निकालने के लिए, यहाँ से नॉब हटाओ और पानी निकाल दो। एंड क्योंकि जनरली कूलर में वो नीचे आते हैं जो मुझे बहुत बुरे लगते हैं आजकल के कूलर्स में, लेकिन जिनमें ये ऊपर आते हैं वाटर ड्रेनेज वो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, क्योंकि नॉब ऊपर से निकालो और पानी निकल जाता है। जो वीडियो मैंने बनाया है लास्ट ईयर वो मैंने खोल कर पानी निकाल कर भी दिखाया है। इसका वीडियो ऑलरेडी मैं 2023 में निकाल चुकी हूँ और ये मॉडल नंबर पुराना अभी भी नहीं हुआ है। अमेज़ॉन पर अभी ये नया ही मॉडल है, क्योंकि इसके बाद अभी कोई नया मॉडल आया नहीं है। एंड मैं बता दूं ये 6000 समथिंग का इस टाइम दिखा रहा है और उस टाइम पर भी आई थिंक इसी के आसपास मैंने ख़रीदा था। ये मैं पूरा रूम आपको दिखा देती हूँ। ये रूम है जहाँ पर मैं और मेरी सिस्टर सोते हैं रात को, एंड वहाँ पे कूलर रखा हुआ है, तो इतना स्पेस है। एंड ये मेरा बेड है एंड यहाँ पर कूलर रखा हुआ है। तो कुछ लोगों का ये कहना है कि हाइट ज़्यादा होती तो अच्छा होता। मैंने रिव्यूज़ अमेज़ॉन के नीचे पढ़े थे जो लोगों ने ख़रीदा था, लेकिन मुझे जब आया था तो मुझे भी लगा था ऐसा हाइट ज़्यादा होनी चाहिए। फ़ैन ऊपर चल रहा है, फ़ैन के साथ ये कूलर हम चलाते हैं। मुझे भी ऐसा लगा था इसके नीचे कुछ रखने की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि ये जो इस तरीके से एडजस्ट कर दिए मैंने इसके लोअर्स कि मेरे बेड पर और प्लस सामने मेरी सिस्टर का जो बेड आपने अभी देखा वहाँ तक हवा अच्छे से पहुँच जाती है। मुझे रखने की ज़रूरत अभी तक तो नहीं बिल्कुल पड़ी है। ये जो लोअर्स हैं ये ऐसे ही सेट रहते हैं, इसीलिए मैं आपको दिखा रही हूँ, लोअर ऊपर नीचे करके दिखा नहीं रही हूँ क्योंकि मेरी एडजस्टमेंट ख़राब हो जाएगी। इतने ऐसे पर ही जहाँ मुझे लगता है कि हाँ सेट करने चाहिए, इतनी ही सेटिंग पर मैं रात को इसको यहीं पर रख कर सोती हूँ। तो मुझे ऐसा नहीं लगा कि अभी तक इसके नीचे कुछ रखने की ज़रूरत पड़ने लगी है। एंड इसका तार इतना ही बड़ा है, लंबाई आप देख लीजिए। पीछे एक्सटेंशन मैंने लगाया हुआ है, जैसे कि आप पीछे देख रहे हो, तार की लंबाई इतनी ही है। एक्सटेंशन मैं यूज़ करती हूँ इसको जब चलाती हूँ तो।
एंड इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। इवन बजाज का दूसरा जो डेजर्ट कूलर है उसकी बिल्ड क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। दोनों ही बजाज के लास्ट ईयर मैंने कूलर परचेज़ किए थे, तो दोनों की बिल्ड क्वालिटी अच्छी है। कभी-कभी ऐसा होता है फीचर्स अच्छे होते हैं, बिल्ड क्वालिटी अच्छी नहीं होती है, तो उससे भी मैं काफ़ी सेटिस्फाइड हूँ। एंड मैं बता दूँ, लास्ट ईयर मेरा बड़ा वीडियो जो मैंने 2023 में निकाला था उससे काफ़ी लोगों ने इसको परचेज़ भी किया एंड इस साल भी लोग परचेज़ कर रहे हैं। एंड मैं आपको बता दूँ, इतने सारे परचेजेज में सिर्फ एक ही शायद एक रिटर्न हुआ था, वो मुझे नहीं पता कि वो मॉडल उनके पास बेकार गया था, क्या केस हुआ था। मैं आपको ट्रूली ऑनेस्टली सब कुछ बता रही हूँ। लास्ट ईयर भी परचेज किया गया था, रिटर्न बिल्कुल नहीं हुआ था। इस साल भी परचेज किया गया, इस साल तो एक भी रिटर्न नहीं आया है। लास्ट ईयर एक रिटर्न हुआ था, आ, वो कोई मॉडल नंबर हो सकता है उनके पास, सॉरी मॉडल कोई कभी-कभी होता है बेकार चला गया ऐसा कुछ, लेकिन ये परचेज़ किया जा रहा है। अब मैंने इसके बारे में आपको सब कुछ बता दिया अबाउट द मॉडल कन्फ्यूज़न जो लोगों को हो रही थी and everything, cooling performance and तीनों साइड इसके हनी कॉम पैड्स हैं, थिक हनी कॉम पैड्स हैं जो कि बहुत मैटर करते हैं, मैं इस पे बहुत ज़ोर देती हूँ। एंड सब भी कुछ मैंने बता दिया है, मुझे नहीं लगता इसके अलावा कुछ रह गया। अगर कुछ रह गया तो कमेंट में पूछ लीजिएगा।